आज हम देखेंगे साइलोटम की राइजोईट्स याने की प्रकंद का अनुप्रस्थ काट साइलोटम ट्रांसफर सेक्षन आफ राइजोईट्स ठीक हैं इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे बाहतवचा की बाहतवचा यह पतली भित्ती वाली कोसिकाओं के बाहतम इस्तर के रूप में होती है जिसमें कहीं कहीं पर मुलाभास लगे होते हैं बाहतवचा के रंद्रों का अभाव होता है बाहतवचा में रंद्र नहीं पाया जाता ठीक है कॉर्टेक्स सेकेंड में आते हैं इसके कॉर कॉर्टेक्स यह कॉर्टेक्स मुख्यता तिन भागों से बना होता है पहला अपर कॉर्टेक्स दूसरा मीडिल कॉर्टेक्स और थर्ड होता है इनर कॉर्टेक्स ठीक है हम आगे बढ़ते हैं यह पेरेंट काइमेटर पेरेंट काइमेटर उसी काओं की बनी होती है तथा यह बाह कार्टेक्स मज्धम कार्टेक्स एवां आंतरिक कार्टेक्स में विभेदित होती है बाह कार्टेक्स की कोशिकाओं में एंडोफाइटिक माइको राइजा पाया जाता है मज्ध कार्टेक्स बड़ी बड़ी पेरेंट काइमा कोशिकाओं का बना होता है इन कोशिकाओं में इस्टार्च करण पाये जाते हैं इनमें अंदर कोशिकी कोशों का अभाव होता है आंतरिक कार्टेक्स की कोशिकाओं फ्लोबाफिन की उपस्थिती के कारण गहरे भुरे रंग की होती है फ्लोबाफिन का आक्सी कर बद है जे जह ठोबाफिन है वो टैनिन का आक्सी कर आठेक्पाद है ठीक है और धार्ड में आते हैं आपका इस्टील छो ता है उसे हैं क्या बजायाँ ये इन तीको बड़ेक्स एपनर गोटाइखे दी इसको आगे चलकर पढ़े यहां अंतरिक कार्टेक्स प्लैम यह कोटेक्स प्लैम अंतर्च्ट जूअ फ्लोयम का बना होता है यह य किसकत रहरे है lot time हvent, तरह यह परिक्स के ठीक नीचे उपस्तित होती है यह एकस तरीकों सिस्काँ का बना होता है इसकी अरी भित्ती में कैस्पूर यन श्ट्रिप पाई जाती है अंतह त्वचा के नीचे पेरी सैंकिल का एक स्थर पाया जाता है ठीक है और साइलोटम की स्टील प्रोटर स्टील प्रकार की होती है जिसमें केंद्रे भाग में जाईलम उपस्थित होता है जो की चारो और श है जाईलम प्रोटो जाईलम इवा मेटा जाईलम में विभेदित रहती नहीं होती यह इसमें जो जाईलम है वो प्रोटो जाईलम और मेटा जाईलम में विभेदित नहीं होती ठीक है जाईलम ट्रैकिट्स का बना होता है ट्रैकिट्स मतलब मैं भी तो तकहस नहीं पता तेकिट्स एक प्रकार का आप इंजाइम या कुछ ऐसी मान सकते हो ठीक है और इधर नाम को तो देखे लिए होगे जाइलम ये वाला जाइलम है फ्लो एम है तो टो जाइलम प्रिक्रील को टेक्स है इसके बाद में यहां पास क्यूटिकल है टीगे? टीगे? बाइ